Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन, आपकी एसएसटी एजुकेटर, आज के सेशन में लेके आई हूँ आप सभी के लिए class 10th स्टूडेंट्स के लिए सामाजिक विज्ञान में अर्थशास्त्र का चैप्टर नंबर 4, जिसका नाम है वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था। और आज हम जानेंगे इसका इंट्रोडक्शन पार्ट। तो सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज़्यादा से ज़्यादा आज की इस वीडियो को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास 6 से लेके क्लास ट्वेल्थ तक के सारे courses free of cost, high quality education के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ। जी हाँ, हम आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में प्रोवाइड कराते हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ mb board, UP board, bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को कवर कराया जाता है। काफ़ी सारे स्पेशल कोर्सेस हैं हमारे पास, जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं। ऑलराइट, अगर आपको ई बुक्स और ई नोट्स की भी आवश्यकता है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी गई है, वहां जाइए, क्लिक कीजिए और सारी चीजें प्राप्त कर लीजिए। चलिए तो शुरू करते हैं आज का ये सेशन आपके लाइक और शेयर के साथ। आज हम जानेंगे वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था के पाठ परिचय के बारे में, यानी कि इस टाइटल से रिलेटेड जितनी भी बातें होती हैं और जितनी भी बातें हम इस चैप्टर के अंदर पढ़नी है वो सब जानेंगे। तो जैसा कि चैप्टर का टाइटल है वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था। वैश्वीकरण, वैश्वीकरण को क्या कहा जाता है? ग्लोबलाइजेशन। ठीक है, तो वैश्वीकरण इस शब्द का मतलब सबसे पहले हम समझ लेते हैं। ठीक है, तो वैश्वीकरण को बेसिकली हम एक आर्थिक क्रिया के रूप में समझते हैं। वैश्वीकरण है क्या? वैश्वीकरण बेसिकली एक आर्थिक क्रिया है। ठीक है, अब यहां लिखा है वैश्वीकरण, यानी कि जब विश्व के सारे देश एक दूसरे के साथ मिलकर अपनी व्यापारिक गतिविधियां करने लगते हैं, आर्थिक गतिविधियां करने लगते हैं, यानी कि आर्थिक रूप से व्यापार की दृष्टि से एक दूसरे से जुड़ जाते हैं, यानी कि एक देश से दूसरे देश की तरफ आयात एवं निर्यात, इंपोर्ट एवं एक्सपोर्ट होने लगता है, तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे वैश्वीकरण यानी कि ग्लोबलाइजेशन कहा जाता है। ऑलराइट, क्लियर है कहानी? चलिए तो अब <laughs> पहला टर्म यहाँ पे आता है, पहला टॉपिक यहाँ पर आता है अंतर्देशीय उत्पादन। अंतर्देशीय उत्पादन किसे कहा जाता है? तो चलिए इसको समझते हैं। अंतर्देशीय उत्पादन यानी कि एक देश से दूसरे देश की तरफ जो है प्रोडक्शन हो रहा है, ठीक है। जैसे मान लो कि भारत का रॉ मटेरियल यूज किया गया और ब्रिटेन में उसके कपड़े बनाए गए। भारत से कच्चा माल ब्रिटेन ने अपने यहाँ आयात कराया, भारत ने अपना कच्चा माल ब्रिटेन को निर्यात किया और ब्रिटेन ने उस कच्चे माल से यानी कि कपास से कपड़े बनाए और वो कपड़े बना के दुनिया के सभी देशों में सप्लाई करे। तो ये क्या हुआ? अंतर्देशीय उत्पादन, यानी कि एक ही चीज का प्रोडक्शन जो है सिर्फ एक देश में नहीं होगा, कई सारे देशों में होगा, तब तो वो एक प्रोडक्ट बन पाएगा। ऑल राइट, तो यहाँ पर दुनिया के देश आपस में जुड़ रहे हैं। किस रूप में जुड़ रहे हैं? आर्थिक रूप में जुड़ रहे हैं। एक बात क्लियर हो गई। फिर विश्व भर के उत्पादन को एक दूसरे से जोड़ना, कैसे जुड़ा विश्व भर का उत्पादन एक दूसरे से? जैसे कि कहीं का रॉ मटेरियल है, कहीं की मशीनें हैं, किसी देश की मशीन है, ठीक है, किसी और देश की कंपनी है जो इसका प्रोडक्शन करती है, या किसी देश की इंडस्ट्री जो इसका प्रोडक्शन करती है। और मान लो कि ये जो मशीन भी बनाई गई है उस मशीन के पार्ट्स भी अलग-अलग देशों से मंगाए गए हैं, उसको किसी और जगह असेंबल किया गया है। तो यानी कि एक कपड़े को बनाने में कितने सारे देशों की भूमिका हो सकती है। एक देश का रॉ मटेरियल हो सकता है, दूसरे देश बनने के लिए जा सकता है। जिस मशीन से वो कपड़ा बन रहा है वो मशीन भी कई सारे देशों ने मिलके बनाई है, कई सारे देशों से उसके अलग-अलग पार्ट्स, अलग-अलग पुर्जे मंगाए गए हैं। क्लियर हो रही है बात? और उस मशीन को असेंबल किसी और देश के इंजीनियर ने किया है। सारी बातें क्लियर हो रही हैं। यानी कि जिस देश के पास जो चीज उपलब्ध थी तो सारे देशों ने मिलकर किसी एक चीज का प्रोडक्शन किया है। फिर क्या है? विदेश व्यापार और बाजारों का एकीकरण। जब प्रोडक्शन हो गया, चीज बन के तैयार हो गई, मान लो बल्क में जो है माल तैयार हो गया, अब दुनिया भर के देशों में सप्लाई किया जाएगा। यानी कि किसी एक अपन ब्रांड का एग्जाम्पल ले लें, मान लो ए नाम का कोई ब्रांड है, ठीक है, कपड़े का ही कोई ब्रांड है, वो दुनिया के हर देशों में आपको दिखाई देगा। क्यों? क्योंकि वहां से हर जगह सप्लाई हो रहा है। तो विश्व, ये विदेश व्यापार हुआ कि नहीं हुआ, और दुनिया के देश, दुनिया, दुनिया के देशों के बाजार आपस में जुड़ गए कि नहीं जुड़ गए, तो यही हुए बाजारों का एकीकरण। फिर वैश्वीकरण क्या है? वैश्वीकरण एक आर्थिक प्रक्रिया है जिसके माध्यम से दुनिया के देश एक दूसरे के साथ आर्थिक रूप से जुड़ते हैं और विश्व व्यापार का संचालन होता है बिना किसी रोक टोक के, बिना किसी प्रतिबंध के। ऑल राइट, फिर क्या है? विदेशी व्यापार तथा विदेशी निवेश नीति का उदारीकरण।
विदेशी व्यापार किया गया और विदेशी निवेश नीति का उदारीकरण। अब जब आपको प्रोडक्शन करना है, दुनिया के देशों से संबंध बनाने हैं, दुनिया के देशों से आर्थिक संबंध बनाने हैं, तो वहां पर इन्वेस्टमेंट करना होगा ना आपको, तब तो आप वहां जाकर प्रोडक्शन कर पाएंगे। जैसे कि हम देखते हैं कि कोई एक पर्टिकुलर कंपनी सिर्फ एक जगह काम ना करके अपनी ब्रांचेस, अपनी शाखाएं अलग-अलग जगह लगा लेती है। तो क्या कर रही है वो कंपनी? दुनिया के अलग-अलग देशों में जाकर इन्वेस्ट कर रही है, दुनिया के अलग-अलग देशों में जाकर निवेश कर रही है। क्लियर हो गई ये बात? तो विदेशी व्यापार तथा विदेशी निवेश नीति का उदारीकरण। अब उदारीकरण से क्या मतलब है? उदारीकरण से ये मतलब है कि अगर कोई कंपनी दूसरे देश में जाकर काम करना चाहे, कोई देश दूसरे देश के साथ आर्थिक संबंध बनाना चाहे, तो उसमें कोई रोक टोक ना हो, यानी कि व्यापार का उदारीकरण किया जाए, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट पर कोई प्रतिबंध ना लगाया जाए, ऐसे सख्त कानून ना बनाए जाएं, तो वो क्या कहा जाता है? उदारीकरण कहा जाता है, यानी कि लिबरलाइजेशन कहा जाता है। क्लियर? फिर बात आती है विश्व व्यापार संगठन की। विश्व व्यापार संगठन यानी कि डब्ल्यूटीओ, जिसका फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। अब वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन क्या है? तो भाई यही तो सबसे बड़ा एक ऑर्गेनाइजेशन है जो विश्व व्यापार को संभव बनाता है। विश्व में व्यापार कैसे होना चाहिए, किस नियम कानून कायदों के अनुसार होने चाहिए, वो सारे नियम कायदे कानून बनाने का काम किसका होता है? डब्ल्यूटीओ का। डब्ल्यूटीओ के कुछ सदस्य देश भी हैं जिनकी साथ में एक कॉन्फ्रेंस भी होती है। वो दुनिया में व्यापार कैसे करना चाहिए, कौन से नियम बनाए जाने चाहिए और वो नियम वास्तव में लागू हो रहे हैं कि नहीं, वो नियम ठीक से काम कर रहे हैं या नहीं, उन पर निगरानी भी रखता है। ऑलराइट, क्लियर है? तो ये हो गई बात विश्व व्यापार संगठन की। इसमें हम अंदर क्या-क्या जानेंगे डिटेल में कि विश्व व्यापार संगठन कब बना, क्यों बना, कैसे बना, कितने मेंबर्स हैं, क्या काम है, कहाँ है इसका हेडक्वार्टर, कौन है इसके हेड, ये सारी चीजें इसके अंतर्गत जानेंगे। फिर हम जानेंगे भारत में वैश्वीकरण का प्रभाव, भारत में ग्लोबलाइजेशन का प्रभाव हमें क्या देखने को मिलता है। ऑलराइट, क्लियर है? ये जो दुनिया के देशों में व्यापार हो रहा है उसका भारत पर क्या असर पड़ता है, भारत पर उसका क्या सकारात्मक असर पड़ता है या नकारात्मक असर पड़ता है, पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों इंपैक्ट के बारे में जानेंगे। फिर हम जानेंगे न्याय संगत वैश्वीकरण के लिए संघर्ष, यानी कि जो वैश्वीकरण हो रहा है, ग्लोबलाइजेशन हो रहा है, आर्थिक रूप से दुनिया के देश एक दूसरे के साथ जुड़ रहे हैं, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को, इंटरनेशनल ट्रेड को पॉसिबल बना रहे हैं, वो क्या न्याय संगत हो रहा है, यानी कि ठीक तरीके से हो रहा है, कायदे कानून के साथ हो रहा है, जो डब्ल्यूटीओ ने कायदे कानून बनाए हैं, नियम बनाए हैं, प्रोविजंस बनाए हैं, प्रावधान बनाए हैं, उनके अनुसार ही हो रहा है क्या, और अगर नहीं हो रहा है तो क्यों नहीं हो रहा है, उसको कैसे सुधारा जा सकता है, इसके लिए क्या संघर्ष किया जा सकता है और किया गया है, ये सारी चीज़ें इस चैप्टर में हम जानने वाले हैं। ऑल राइट, और जैसे ही आपका चैप्टर खत्म होता है आपको कराए जाएंगे इस चैप्टर के NCERT सॉल्यूशंस। क्या कराया जाएगा? NCERT solutions. NCERT solutions में कितने क्वेश्चन होंगे? जितने आपके टोटल किताब में दिए होंगे। NCERT का जैसे ही चैप्टर नंबर 4 आपका खत्म होता है उसके तुरंत बाद कुछ क्वेश्चन आंसर लिखे होते हैं, उन सवालों के आंसर आपको बतलाए जाएंगे। उसके बाद होंगे इस चैप्टर के 30 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन और उसके बाद होंगे इस चैप्टर के most important question. Most important question में क्या-क्या होगा? तो टोटल 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, जिसमें शामिल होंगे आपके अति लघुत्तरीय प्रश्न, लघुत्तरीय प्रश्न और आपके होंगे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। 10 अति लघुत्तरीय, 5 लघुत्तरीय, 5 दीर्घ उत्तरीय, इस तरीके से टोटल आपको 20 most important question answer solve कराए जाएंगे। और जैसे ही इतना सब कुछ हो जाता है, मतलब अपना चैप्टर पूरा हो गया, क्वेश्चन आंसर तक अपन ने कर लिया, प्रैक्टिस कर ली, सब कर लिया, तो क्या हो गया, चैप्टर खत्म। लेकिन बाकी क्या बचता है? बाकी बचता है रिवीजन। तो हम करेंगे इस चैप्टर का कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, यानी कि पूरे चैप्टर का मात्र सिंगल वीडियो में, एक वीडियो में आपको पूरा रिवीजन कराया जाएगा। ऑल राइट, क्लियर है? तो चलिए जल्दी से आज के सेशन को आप सभी लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि जैसे ही इस वीडियो का पहला टॉपिक आता है और अदर टॉपिक्स आते हैं आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उस सेशन को तुरंत ही ज्वाइन कर पाएँ। अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीज़ें उपलब्ध हैं मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल है। cbse बोर्ड के साथ साथ Delhi board, bihar board, UP board, mp board, Rajasthan board के सिलेबस को कवर कराया जाता है। काफ़ी सारे स्पेशल कोर्सेस हैं जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश, और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं। यानी कि magnet brains hindi medium और इंग्लिश मीडियम दोनों चैनल से पढ़ने के लिए आपको किसी भी तरीके की कोई फीस देने की ज़रूरत नहीं है, कोई सब्सक्रिप्शन परचेस करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सारी चीज़ें एकदम फ्री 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 प्रोवाइड कराई जाती हैं।
मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें यहाँ भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.